Hello everyone, good morning guys, have a good day. आपके पार्टनर आज पूरा दिन क्या सोचेंगे आपकी पर्सन आपके बारे में, आपके रिश्ते के बारे में, उनकी फीलिंग्स, एनर्जी क्या होगी आपके लिए, यही चेक करेंगे। तो टाइमलेस है, कलेक्टिव जनरल रीडिंग है, कोई कोई जेंडर स्पेसिफिक रीडिंग नहीं है, ठीक है। तो आज पूरा दिन क्या सोचेंगे आपके पार्टनर आपके बारे में, आपके बारे में, आपके रिश्ते के बारे में आपके पार्टनर क्या सोचेंगे आज पूरा दिन। Eight of cups, Cancer, Scorpio, Pisces, ठीक है। और यहाँ पर आया है five of swords, Gemini, Libra, Aquarius, okay. और यहाँ पर है queen of swords, Gemini, Libra, Aquarius. आप ना इस पर्सन को बहुत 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 ही स्ट्रॉन्ग लग रहे हो गाइस, ठीक है। इस पर्सन को ऐसा लग रहा है कि अगर ये शेर है ना तो आप सवा शेर हो, ठीक है। पहले क्या हो सकता है, हो सकता है कि आप इस पर्सन के लिए, इनके लिए बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड या इमोशनल रहे हो और अब आपने वो इमोशनल का चोला पूरी तरीके से हटा ही दिया है, ठीक है। अब आप अपने पावर में आ चुके हो, अब आपको क्लैरिफिकेशन चाहिए, क्लैरिटी चाहिए। अब आप चुप रहने वालों में से नहीं हो। चुपचाप ये जो भी कर रहे हैं आपके लिए लॉयल हैं कि नहीं, या जो भी है ये आपको हर्ट कर रहे हैं, जो भी इस पर्सन की एनर्जी है आपको लेकर, अब आप चुपचाप बर्दाश्त करने वालों में से नहीं हो, ठीक है। तो इस पर्सन को आप काफ़ी स्ट्रॉन्ग लग रहे हो, ठीक है, बहुत स्ट्रॉन्ग लग रहे हो। ये पर्सन किसी तरह के क्लैरिफिकेशन से बचना चाहते हैं, जवाब देने से बचना चाहते हैं। किसी चीज़ का जवाब मांगोगे आप, या तो मांग रहे हो ऑलरेडी, क्लैरिटी चाहते हो आप इस सिचुएशन से, क्योंकि हो सकता है ये पर्सन आपके लाइफ में आते जाते रहे हैं। ये पर्सन क्यों गए आपके लाइफ से, लौट रहे हैं, ऐसा हो सकता है आपके पार्टनर काफ़ी दिनों बाद ये पर्सन लौट रहे हैं, अचानक से कहाँ चले गए थे ये, आप पूछना चाहते हो। अगर इस पर्सन ने आपको रिजेक्ट किया, आपको ठुकराया या अचानक से गोल हो गया आपकी लाइफ से, यानी कि चले गए आपकी लाइफ से, तो क्यों गए, क्यों इस पर्सन ने ऐसा किया, क्यों आपको हर्ट पहुंचाया, ठीक है। अगर इस पर्सन ने आपको हर्ट पहुंचाया है तो रीज़न क्या था, क्यों ये पर्सन ऐसे कर रहे हैं। अगर आपसे दूर जा रहे हैं तो क्यों जा रहे हैं, गए थे तो क्यों गए थे, आपको क्लैरिटी चाहिए। और ये पर्सन जवाब देने से बचना चाहते हैं। किसी तरह का मिस्टेक्स हुई है इस पर्सन से, किसी तरह का गलती तो हुई है, ठीक है। और अब आप जवाब मांगोगे, आई थिंक आपको सच्चाई पता चल गई है, ये आपसे छुपाना चाहते हैं, आपसे सच्चाई छुपाना चाहते हैं, तो यही रीज़न मुझे दिखाई दे रहा है आपसे दूर जाने का। आपसे किसी तरह का सच्चाई छुपा रहे हैं, कुछ कुछ तो मिस्टेक्स, कुछ तो गलती हुआ है इस पर्सन से जो कि आपसे छुपाना चाहते हैं, ठीक है। वो आपके सामने रिवील हो गई है, कुछ कुछ सच्चाई आपके सामने आ गई है या आने वाली है, तो कुछ तो छिपाना चाहते हैं ये पर्सन, या तो आपको क्लैरिफिकेशन देने से बचना चाहते हैं, तो भाग रहे हैं आपसे, ठीक है। आपके लाइफ से दूर जाते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं।
ठीक है, यही रीज़न है कि आप इस पर्सन को बहुत चमकाओगे, डांटोगे, पता नहीं क्या करोगे, जूते चप्पल ना पड़ जाए तो मुझे निकलते हुए दिखाई दे पतली गली से, ठीक है। बट डोंट वरी, कहाँ जाएंगे, आएंगे तो इधर ही, ओके। यस, मुझे ना कुछ लोग के लिए ऐसा एनर्जी मिल रहे हैं, आपके जो पर्सन है ना रियल में आपसे डर रहे हैं, ठीक है। कुछ तो मिस्टेक्स हुई है गाइस, I am sorry, सच में मुझे माफ़ करिएगा, बट इस पर्सन का एनर्जी देखकर ना मुझे हंसी आ रही है, ठीक है। इनकी और आपकी एनर्जी देखकर मुझे बहुत हंसी आ रही है। मुझे ना ऐसा दिखाई दे रहा है फ्यूचर कि ये पर्सन आपसे बात किए बिना रह नहीं पाएंगे, ठीक है। सच्चाई आपके सामने आ जाएगी, ये पर्सन खुद ही लाएंगे, आपसे बात किए बिना रह नहीं पाएंगे, ज़्यादा दिनों तक नहीं रह पाएंगे आपके बिना, और खुद ही आएंगे, ओके। और मुझे ना थोड़ा सा कुछ लोग के लिए पता नहीं ये किन की एनर्जी है, बट मैं ऐसा फील कर पा रही हूँ, देख पा रही हूँ कि ये ड्रिंक करके आएंगे, स्पेशली अगर ये मेल है तो, ठीक है। क्योंकि सच्चाई कबूल करनी है, आपसे बातचीत करनी है, आपके सामने आपको फेस करनी है, और ऐसे फेस नहीं कर सकते ये पर्सन आपको, ठीक है। इनमें हिम्मत नहीं है, हिम्मत चाहिए इस पर्सन को, और हिम्मत पाने के लिए ये मुझे ड्रिंक का सहारा लेते हुए दिखाई दे रहे हैं, तभी आपके सामने आ सकते हैं, अदरवाइज़ बहुत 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 खबर लेने वाले इस पर्सन का आप। ये इस पर्सन की एनर्जी है, ठीक है, इसलिए मुझे हंसी आई, ओके। बट ये पर्सन बचने नहीं वाले आपसे, ठीक है। जो भी इस पर्सन से मिस्टेक्स हुई है, जवाब तो इनको देना ही पड़ेगा, ओके। और एनर्जी चेक करते हैं। आपको ना स्ट्रॉन्ग यूं ही बने रहना है, ठीक है, यूं ही बने रहिए। जो आपको गलत लगता है कहिए इनसे, क्या आप कह रहे हो ऑलरेडी, मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है ये। और क्या होगी इस पर्सन की एनर्जी आज पूरा दिन, क्या सोचेंगे ये पर्सन? फाइव ऑफ कप्स, अगर बातचीत बंद है, खुद ही छोड़ कर गए आपको, दूरी खुद ही बनाए, तो अकेलापन फील कर रहे हैं, ठीक है। अगर इस पर्सन ने आपको ब्लॉक किया हुआ है, आपने ब्लॉक किया है, मैटर नहीं करता कि किसने किसको ब्लॉक किया है, पर मिस तो आपको बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, तड़प रहे हैं आपके लिए, ठीक है। इस पर, इस पर्सन को इनके जीवन आपके बिना बहुत अंधेरा लग रहा है, ठीक है। डार्कनेस है, डार्कनेस है इस पर्सन के लाइफ में, ज़िंदगी में। आपको खो दिया है तो ऐसा लग रहा है कि लाइट को ही खो दिया है इस पर्सन ने। इस पर ये पर्सन ना आपको अपने लाइफ का एक लाइट की तरह देख रहे हैं, एक चांद की तरह देख रहे हैं, और वो चांद इस पर्सन के लाइफ में रोशन नहीं है, नहीं निकला है, ठीक है। यस गाइस, इस पर्सन का जीवन आपके बिना अंधेरा है, ठीक है। तो जैसे छोड़ के गए थे वैसे ही आएंगे, यू डोंट वरी। एफर्ट्स तो खुद ही करेंगे ये, क्योंकि रह नहीं पाएंगे आपके बिना, जी नहीं पाएंगे आपके बिना। जो भी ऑफर्स, जो भी ऑफर्स इस पर्सन को आएगी या तो ऑलरेडी आया है तो आपको ग्रांटेड लिया, इग्नोर किया, जगल किया किसी और के साथ, वैल्यू नहीं की आपकी, तो इस पर्सन को ना आपकी वैल्यू समझ आएगी, ठीक है। तो खुद ही आएंगे ये रिश्ता को दोबारा से बनाने के लिए, रिलेशनशिप को बिल्ड करने के लिए, ठीक है। यहाँ पर कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस है, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, यस ये साइंस है यहाँ पर, और टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न भी है। इनका एक्शन क्या हो सकता है आज के दिन आपके लिए? क्या किसी तरह का एक्शन लेंगे? यस गाइस, अगर आप दोनों के बीच काफ़ी दिनों से बातचीत नहीं हो रही है, काफ़ी दिन हो गया है, एट मंथ्स हो गया, एट वीक्स हो गया या एट डेज हो गया, तो आपके पार्टनर आपको कांटेक्ट करेंगे या काफ़ी कॉन्फिडेंटली आपके लाइफ में एंट्री करेंगे, ठीक है। इस एनर्जी से एंट्री करेंगे कि कभी नहीं जाना है अब इस पर्सन को, आपके साथ ही जीवन गुजारनी है, ठीक है। और कुछ लोगों के लिए ये पर्सन आपसे दूर जा रहे हैं, ऐसा हो सकता है, दूर जा रहे हैं, इनका अलग ही रीज़न हो सकता है। कुछ तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है और कुछ लोगों के लिए कैरियर हो सकता है, ठीक है। पैसा कमाना है इस पर्सन को, अपना कैरियर को बिल्ड करना है, प्रोग्रेस करना है, सक्सेस चाहते हैं ये पर्सन, ठीक है। और कुछ लोग लिए ये पर्सन सक्सेसफुल पर्सन बनकर लौट रहे हैं, ठीक है, कुछ पाकर, कुछ अचीव करके लौट रहे हैं और अब आपको फेस करने के लिए रेडी हैं, ठीक है। अगर ये पास्ट में आपसे दूर गए थे, अब ये पर्सन आपको फेस करने के लिए रेडी हैं, ठीक है, खुद को मजबूत बनाकर आ रहे हैं। नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स, नई शुरुआत होगी आप दोनों के बीच। अगर ये अभी इस वक्त आपसे दूर जा रहे हैं तो इनको चेज मत कीजिए, ठीक है। अभी इस वक्त ये पर्सन आपसे दूर जा रहे हैं, आपको ऐसा महसूस हो रहा है तो रोइए धोइए मत, परेशान मत होइए, ठीक है, क्योंकि नई शुरुआत होगी आप दोनों के बीच। ये पॉसिबिलिटीज़ मुझे नज़र आई है, ठीक है। ये खुद करेंगे क्योंकि काफ़ी सारे लोगों के लिए मुझे आते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। बट आप अपने पावर में हो और आपको रहना भी है। जो चीज़ें आपको अच्छी नहीं लगती आपको कहना है। आप क्या चाहते हो, आखिर आपको क्या चाहिए। वैसे तो मुझे दिखाई दे रहा है कि आप इनसे कह रहे हो और जो लोग इस एनर्जी में हैं कि आपको कहना मुश्किल होता है, जो भी पसंद दे आप एक्सेप्ट कर लोगे, नहीं, इस एनर्जी में आपको नहीं आना है, ठीक है। आप क्या चाहते हो, आपकी खुशी किस में है, आपको चाहिए क्या इस पर्सन से, इस रिश्ते से, आपको कहना है इनसे, ठीक है।
तो इस पर्सन के एक्शन मुझे कुछ लोग के लिए ये दिखाई दे रहे हैं, आपकी लाइफ में एंट्री ले रहे हैं, ठीक है, एंट्री करने की कोशिश करेंगे, नई शुरुआत मुझे होते हुए दिखाई दे रही है। और कुछ लोग लिए आपके पर्सन मुझे थोड़ा सा दूरी बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं आज के दिन। इनका अलग ही अपना रीज़न है, ठीक है, जो कि मैंने आपको बता दिया है। कुछ झूठ बोल रहे हैं, कुछ मिस्टेक्स हुए हैं, ये रीज़न हो सकता है, या तो कैरियर, ठीक है। तो ये है आपकी रीडिंग। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। Bye guys, take care, have a good day.